Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं HAPPIEST MIND SHARE के ऊपर। इन डिटेल में बात करेंगे तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाए। और इस वीडियो को लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं ARROW GREEN SHARE के ऊपर भी इन डिटेल में बात करेंगे सभी लेवल्स के ऊपर, तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अब एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बात करेंगे HAPPIEST MIND के शेयर में, तो HAPPIEST MIND के शेयर में जो है हम लोगों को फ्राइडे के सेशन में भी गिरावट देखने को मिला। 0.5% के गिरावट के साथ जो है स्टॉक ने 807 के लेवल पे क्लोज दिया है। लास्ट सिक्स मंथ की अगर बात करेंगे तो स्टॉक ऑलमोस्ट लास्ट सिक्स मंथ से जो है साइडवेज ट्रेड कर रहा है। इनफैक्ट अगर बात करेंगे लास्ट वन ईयर से स्टॉक जो है ऑलमोस्ट सेम रेंज में ट्रेड कर रहा है। इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, क्योंकि काफी लोगों ने इस स्टॉक को ऊपर के लेवल पे लिया है। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे एक चीज को देखते हैं, जो एक कंपनी जो है लिस्ट होता है 2020 के सितंबर मंथ में, 2020 सितंबर में जो है ये आपको लिस्ट होता है। लिस्ट होने के बाद अगर देखेंगे तो एक आईपीओ का बेस का ब्रेकआउट हुआ और स्टॉक ने नॉन स्टॉप रैली दिया। नॉन स्टॉप रैली इस वजह से दिया, अगर हम लोग यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल को देखेंगे तो अप्रोक्सीमेट 400 का लेवल था। स्टॉक ने 1580 का हाई लगाया, यानी कि स्टॉक ने यहाँ पे आपको 1180 पॉइंट का प्योर प्रॉफिट दिया ब्रेकआउट लेवल के बाद। ऑलमोस्ट 3 टाइम्स यानी कि 300% का स्टॉक ने यहाँ पे आपको रिटर्न दिया विद इन 10 मंथ। उसके बाद से स्टॉक में हम लोगों को गिरावट दिखना स्टार्ट हुआ और अभी तक जो है स्टॉक यहाँ पे आपको नीचे ही आ रहा है। और काफी लोगों ने इस स्टॉक को जो है आपको 1500, 1300, 1250 इन सभी लेवल्स पे बाई किया है, क्योंकि इतने बड़े मोमेंटम के बाद जैसे ही स्टॉक नीचे आया लोगों को लगा जो वापस से ये पुल बैक लेगा या ऊपर जाएगा, बट उसके बाद स्टॉक गया नहीं और उसके बाद स्लो एंड स्टडी स्टॉक नीचे की साइड ही आता गया। तो चलिए बात करते हैं पहले कुछ फंडामेंटल पॉइंट्स के ऊपर। अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सबसे पहले ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हम लोग यहाँ पे बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर। अभी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया नहीं है, तो यहाँ पे अगर देखेंगे 2021 से अगर हम लोग बात करते हैं तो 761 करोड़ का जो है यहाँ पे आपको सेल्स था। 2022 में ये बढ़ के हो गया आपको अप्रोक्सीमेट जो है यहाँ पे।
270 करोड़ से सेल्स इंप्रूव हुआ। वापस से अगर देखेंगे तो 300 करोड़ से यहाँ पे आपको सेल्स इंप्रूव हुआ, बट अभी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया नहीं है। लास्ट फोर क्वार्टर में देखेंगे तो यहाँ पे भी इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे 2021 के कंपैरिजन में अगर देखेंगे तो ऑलमोस्ट जो है यहाँ पे आपको सेल्स डबल होता हुआ दिख रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करेंगे तो 190 करोड़ से 302 करोड़ का हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जो डिक्रीमेंट आ रहा है वो है आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में 25% के कंपैरिजन में लास्ट फोर क्वार्टर में कंपनी ने 21% का ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रखा है। तो ये एक जरूर जो है आपको कंसर्न है, मार्जिन कम नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट जो है सेम मार्जिन या तो सेम मार्जिन हो या फिर जो है आपको मार्जिन इंप्रूव हो। मार्जिन अगर कम होता है तो कहीं ना कहीं सेल्स इंप्रूव होने पे भी जो है आपको नेट प्रॉफिटेबिलिटी में उतना प्रॉफिट रिफ्लेक्शन नहीं होता है। यहाँ पे अगर देखेंगे तो 761 करोड़ के सेल्स पे जो है 162 करोड़ का आपको नेट प्रॉफिट हो रहा था, लेकिन 1440 करोड़ के सेल्स पे भी आपको 243 करोड़ का ही नेट प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि मार्जिन जो है 4% से आपको रिड्यूस हो गया है। रेस्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, अर्निंग पर शेयर भी इंप्रूव हो रहा है, एक अच्छा डिविडेंड भी जो है कंपनी आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो कंपनी का सेल्स ग्रो कर रहा है, कंपनी का नेट प्रॉफिट ग्रो कर रहा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट ग्रो कर रहा है। एक जो आपको थोड़ा सा रिड्यूस हो रहा है वो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। रेस्ट अगर हम लोग नेक्स्ट की बात करेंगे तो नेक्स्ट जो है आपको यहाँ पे डेट ज़्यादा नहीं है, 539 करोड़ का है। 539 करोड़ के डेट के अगेंस्ट में जो है 1348 करोड़ का आपको रिजर्व है। साथ ही साथ जो है 211 करोड़ का यहाँ पे फिक्स एसेट है और 197 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। अगर हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर बात करेंगे तो प्रमोटर के पास जो है 50.24% का होल्डिंग है। एफआईआई के पास जो है 4.69% का होल्डिंग है। एफआईआई का होल्डिंग यहाँ पे जो है आपको स्लाइटली रिड्यूस हुआ है, ऑलमोस्ट 0.35% जो है वो आपको रिड्यूस हुआ है। डीआई ने यहाँ पे स्लाइटली बाइंग किया है, यहाँ पे डीआई ने अपने स्टेक को इंक्रीज किया है 0.16% से, और पब्लिक के पास जो है 40.58% का स्टेक है। तो चलिए अब बात करते हैं हम लोग टेक्निकली लेवल्स के ऊपर, कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे वीकली चार्ट पे हम लोग आ चुके हैं और वीकली चार्ट में अगर देखेंगे तो स्टॉक ने यहाँ पे लगाया एक डबल टॉप। इस लेवल पे स्टॉक ने बनाया डबल टॉप और उसके बाद लगातार स्टॉक में हम लोगों को यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रहा है। एक यहाँ पे क्लियरली हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है।
नीचे की साइड में जो सपोर्ट है, नीचे की साइड में सपोर्ट है 750 के लेवल पे। टॉप से अगर बात करेंगे तो ऑलमोस्ट जो है 48 परसेंट नीचे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, क्लोज टू 50 परसेंट नीचे जो है स्टॉक यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। बात आता है क्या स्टॉक यहाँ से टू टाइम्स होगा। अगर यहाँ से स्टॉक को टू टाइम्स होना है, यानी कि यहाँ से स्टॉक को जो है आपको 1600 के लेवल पे जाना है, और क्या उससे ऊपर भी स्टॉक जा सकता है? तो यहाँ से स्टॉक जा सकता है क्योंकि जो है आपको नेट प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है, सेल्स इंक्रीज हो रहा है, बट जाएगा कब? तो यहाँ पे जाएगा तब जब यहाँ पे आपको ब्रेकआउट होगा ट्रेंड लाइन का। साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम लोग वॉल्यूम के ऊपर ध्यान देंगे, वॉल्यूम यहाँ पे जितना भी जितना भी फॉल हुआ है, वॉल्यूम यहाँ पे काफी कम है। यहाँ पे जैसे ही वॉल्यूम में आपको वापस से इंक्रीमेंट होना स्टार्ट होगा, क्योंकि अगर स्टॉक को मूव करना है तो रिटेलर्स मूव नहीं करेंगे, मूव करने के लिए F I I D I को ही मूव करना पड़ेगा। स्टॉक बड़े प्लेयर ही आपको मूव करेंगे, रिटेलर्स बस उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, मूव नहीं कर सकते हैं। तो अगर जैसे ही यहाँ पे आपको F I I D I move करना स्टार्ट करेंगे, उसका रिफ्लेक्शन जो है आपको वॉल्यूम में दिखना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे अगर देखिए, यहाँ पे स्टॉक प्राइस जब तक मूव किया, कितना हैवी वॉल्यूम के साथ जो है मूव किया, स्टॉक जब यहाँ पे फॉल हो रहा है तो यहाँ पे आपको ज्यादा गिरा, ज्यादा वॉल्यूम देखने को नहीं मिल रहा है। स्लो एंड स्टडी जो है यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हुआ है। तो यहाँ पे आपको वेट करना होगा। अगर वॉल्यूम में इंक्रीमेंट होता है, साथ ही साथ ये ट्रेंड लाइन आपको ब्रेकआउट होता है, उसके बाद स्टॉक जो है ऊपर की साइड में मोमेंटम कर सकता है। ऊपर की साइड में कहाँ तक मोमेंटम करेगा? ऊपर की साइड में जो है स्टॉक आपको एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न को कंप्लीट करने के लिए जा सकता है। यहाँ पे फॉल हो चुका है जो कि पहला फेज है। दूसरा फेज होता है आपको कंसोलिडेशन। कंसोलिडेशन भी यहाँ पे जो है स्टॉक ऑलमोस्ट कर चुका है। अब बस यहाँ पे वेट है, पहला ब्रेकआउट होगा ट्रेंड लाइन के ऊपर। एग्रेसिव प्लेयर जो है ट्रेंड लाइन के ऊपर बाय कर सकते हैं। अगर आप और भी ज्यादा सेफ प्ले करना चाहते हैं तो 1000 के लेवल के ऊपर बाय कीजिए, यहाँ पे आपको कंसोलिडेशन का भी ब्रेकआउट मिल जाएगा। और उसके बाद जो है आपका इमीडिएट टारगेट होना चाहिए ऑल टाइम हाई का 1570, 1580, और अगर उसके ऊपर ब्रेकआउट होता है तो फिर आपको वापस से जो है 2000, 2200 ये सभी लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। चलिए बात करते हैं ARROW GREEN SHARE के ऊपर। ARROW GREEN के शेयर में एक शानदार तेजी देखने को मिल रहा है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। बहुत ही हैवी वॉल्यूम के साथ यहाँ पे हम लोगों को ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। और ये ब्रेकआउट जो है ये आपको last five, almost last seven month का ब्रेकआउट है। अक्टूबर मंथ से ही स्टॉक इस रेंज में ट्रेड कर रहा था, तो सेवन मंथ के बाद जो है स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया और काफी हैवी वॉल्यूम के साथ स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है। तो एक अच्छा तेजी इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। बहुत से लोग इस स्टॉक को पहले से होल्ड करके रखे हुए हैं। जितने भी लोग होल्ड कर रहे हैं यहाँ पे कंटिन्यूअसली जो है आप होल्ड करके रख सकते हैं।
यहाँ पे एक शॉर्ट पुल बैक हम लोगों को देखने को मिल सकता है। उसके पीछे का वजह क्या है? उसके पीछे का वजह है स्टॉक 400 से 150 पॉइंट का मोमेंटम कर चुका है, तो एक अच्छा तेजी हो चुका है, स्लाइटली प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। वापस से स्टॉक में एक तेजी आएगा क्योंकि एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पे है। तो अगर आपके पास है स्टॉक तो आप यहाँ पे होल्ड करके रख सकते हैं। अगर आपका व्यू थोड़ा लंबा समय के लिए है तो आप यहाँ पे 350 के नीचे वीकली या फिर डेली क्लोजिंग बेसिस पे अपने एसएल को प्लेस करके रख सकते हैं। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।